नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
भारतीय शेयर बाजार में पहली बार 609 अरब डॉलर का निवेश, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज पसंदीदा सेक्टर। ईपीएफओ से अप्रैल में जुड़े बारह दशमलव छिहत्तर लाख सदस्य, मार्च के मुकाबले संख्या 14 प्रतिशत ज्यादा।
विदेशी निवेशकों ने भारतीय शेयर बाजार में नया रिकॉर्ड बनाया है। पहली बार इन्होंने शेयर बाजार में 609 अरब डॉलर यानी 45 लाख करोड़ रुपए का शुद्ध निवेश किया है। यानी जितना शेयर खरीदा और जितना बेचा उसके बाद जो निवेश रह गया। इनका पसंदीदा सेक्टर बैंकिंग और फाइनेंशियल है। इससे पहले पिछले हफ्ते ही भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 600 अरब डॉलर को पहली बार किया था।
इनका पसंदीदा सेक्टर बैंकिंग एवं फाइनेंशियल सेक्टर रहा है। कुल निवेश का अकेले बत्तीस दशमलव चौदह प्रतिशत इसमें रहा है। सॉफ्टवेयर एवं सेवाओं में तेरह दशमलव सत्ताईस प्रतिशत का निवेश रहा है। ऑयल एवं गैस में दस प्रतिशत, ऑटोमोबाइल में चार दशमलव बावन प्रतिशत का निवेश रहा है। फार्मा में चार दशमलव शून्य तीन और कैपिटल गुड्स में तीन दशमलव तिरानवे प्रतिशत का निवेश रहा है। फूड बेवरेजेस, तंबाकू में दो दशमलव पचपन और कंज्यूमर ड्यूरेबल में दो दशमलव चार प्रतिशत निवेश रहा है। दिसंबर 2019 में विदेशी निवेशकों का भारतीय शेयर बाजार में कुल निवेश 31 लाख करोड़ रुपए था, जो कि जून 2020 में घटकर 26 लाख करोड़ रुपए हो गया था। हालांकि एक साल में जैसे भारतीय बाजार corona में दोगुना बढ़ा, उसी तरह से इनका निवेश भी बढ़ गया। एशिया में भारतीय शेयर बाजार ने इस साल सबसे ज्यादा 12 प्रतिशत का रिटर्न दिया है। भारतीय बाजार के मार्केट कैपिटलाइजेशन के करीबन 20 प्रतिशत हिस्से पर इनका कब्जा है। शेयर बाजार की तेजी में इन निवेशकों का बहुत बड़ा योगदान है। इनके निवेश से बाजार में लगातार तेजी बनी है और यह इसी महीने अपनी ऊंचाई का नया रिकॉर्ड बनाया है। Bureau report, BCN news.
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ से अप्रैल 2021 में बारह लाख छिहत्तर हजार लोग जुड़ चुके हैं, जो मार्च 2021 से तेरह दशमलव तिहत्तर प्रतिशत से ज्यादा है। इससे पता चलता है कि अब देश में फिर से रोजगार बढ़ने लगा है। इससे पहले मार्च 2021 में ग्यारह दशमलव बाईस सदस्य जुड़े थे। 2020 और 21 में कुल सतहत्तर लाख आठ हजार नए सदस्य ईपीएफओ से जुड़े हैं।
मार्च 2021 की तुलना में अप्रैल 2021 में ईपीएफओ की सदस्यता छोड़ने वालों की संख्या सत्तासी हजार आठ सौ इक्कीस कम रही। इसी तरह इस दौरान दोबारा ईपीएफओ से जुड़ने वाले सदस्यों की संख्या मार्च से बयानवे हजार आठ सौ चौसठ ज्यादा रही है। यानी अब लोगों को दोबारा रोजगार मिलने लगा है। पिछले साल अप्रैल में ईपीएफओ में कर्मचारियों के नए नामांकन में दो दशमलव पचासी लाख की गिरावट आई है। इसका मतलब है कि अप्रैल 2020 में ईपीएफओ की सदस्यता छोड़ने वाले लोगों की संख्या योजना से जुड़ने वाले या दोबारा जुड़ने वाले लोगों से अधिक थी।
अप्रैल 2021 में ईपीएफओ से जुड़ने वाले बारह दशमलव छिहत्तर लाख सदस्यों में से करीब छह लाख उनब्बे हजार नए सदस्य हैं। सबसे ज्यादा नए लोग महाराष्ट्र, हरियाणा, गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में नए रोजगार की अच्छी खासी तेजी दर्ज की गई। इन राज्यों में अप्रैल में ईपीएफओ से लगभग सात लाख अट्ठावन हजार लोग जुड़े हैं, जो कुल जुड़ने वालों का उनसठ दशमलव इकतालीस प्रतिशत है। नए सब्सक्राइबर्स में महिलाओं की संख्या दो दशमलव दो लाख इक्यासी हजार है, यह करीब बाईस प्रतिशत है। Bureau report, BCN news.
Crypto currency की कीमतों में भारी गिरावट जारी है। शुक्रवार को 6 प्रतिशत तक कीमतें गिरने के बाद आज फिर कीमतें गिरी है। आज इनकी कीमतों में 7 प्रतिशत तक की गिरावट आई है। इसमें प्रमुख क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन भी है।
जानकारी के मुताबिक बिटकॉइन, डॉग कॉइन और पोल्का डॉट की कीमतों में तीन से सात प्रतिशत की आज गिरावट आई है, यानी दो दिनों में इन सभी की कीमतें तेरह प्रतिशत तक गिर गई है। दरअसल चीन के रेगुलेटर ने बिटकॉइन माइनिंग को लेकर स्क्रूटनी की बात कही है। यही कारण है कि टॉप टेन डिजिटल मनी की कीमतों में आज जमकर कमी आई है। बिटकॉइन सबसे लोकप्रिय डिजिटल करेंसी है। क्रिप्टो करेंसी का चीन में बड़ा बिजनेस है। पूरी दुनिया के बिटकॉइन प्रोडक्शन में आधा हिस्सा चीन का है। चीन द्वारा क्रिप्टो करेंसी माइनिंग पर लगाम लगाने की योजना तेजी में है। चीन के दक्षिणी इलाके सिचुआन में क्रिप्टो करेंसी माइनिंग प्रोजेक्ट को बंद करने का ऑर्डर दे दिया गया है। यह चीन का सबसे बड़ा माइनिंग सेंटर है। Bureau report, BCN news.
अमेरिकी मुद्रा की मजबूती और घरेलू शेयर बाजार में बिकवाली के चलते रुपया सोमवार को शुरुआती कारोबार में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले चौंतीस पैसे टूटकर चौरात्तर दशमलव बीस पर आ गया। विदेशी मुद्रा कारोबारियों ने कहा कि कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों का भी निवेशकों की धारणा पर असर पड़ा है।
विदेशी मुद्रा कारोबारियों ने कहा कि कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों का भी निवेशकों की धारणा पर असर पड़ा है। अंतरबैंक विदेशी मुद्रा बाजार में रुपया डॉलर के मुकाबले चौरात्तर दशमलव बीस पर खुला, जो पिछले बंद के मुकाबले चौंतीस पैसे की गिरावट दर्शाता है। रुपया शुक्रवार को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले तिहत्तर दशमलव छियासी पर बंद हुआ था। इस बीच छह प्रमुख मुद्राओं के मुकाबले अमेरिकी डॉलर की स्थिति को दर्शाने वाला डॉलर सूचकांक शून्य दशमलव शून्य नौ अंक बढ़कर बयानवे दशमलव तीस पर पहुंच गया। वैश्विक तेल बेंचमार्क ब्रेंट क्रूड वायदा शून्य दशमलव सत्ताईस प्रतिशत बढ़कर तिहत्तर दशमलव इकहत्तर डॉलर प्रति बैरल पर था। Bureau report, BCN news.
Foreign direct investment FDI 2020 में भारत में चौसठ अरब अमेरिकी डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आया है और विदेशी निवेश के लिहाज से उसका दुनिया में पांचवां स्थान रहा। यह बात संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट में सामने आई है।
रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि देश में कोविड 19 की दूसरी लहर का प्रकोप आर्थिक गतिविधियों पर काफी गहरा गया था, लेकिन मजबूत बुनियादी तत्व मध्यम अवधि के लिए उम्मीद पैदा करते हैं। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अंकटाड द्वारा सोमवार को जारी विश्व निवेश रिपोर्ट 2021 में कहा गया कि वैश्विक एफडीआई प्रवाह महामारी से बुरी तरह प्रभावित हुआ है। यह 2020 में 35% गिरकर 1500 अरब अमेरिकी डॉलर से घटकर 1000 अरब अमेरिकी डॉलर रह गया। ब्यूरो रिपोर्ट, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों।
भारतीय शेयर बाजार में पहली बार 609 अरब डॉलर का निवेश, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज पसंदीदा सेक्टर। ईपीएफओ से अप्रैल में जुड़े बारह दशमलव छिहत्तर लाख सदस्य, मार्च के मुकाबले संख्या चौदह प्रतिशत ज्यादा।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।